सिर्फ दो ingredient से या दो चीज़ों से यहाँ मैंने फ्रेश नारियल की बर्फ़ी बना के तैयार किया है। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है और आज हम बहुत कम समय में और कम ingredient से फ्रेश नारियल की बर्फ़ी बनाएंगे जो सभी को बहुत पसंद आती है और सभी की फेवरेट होती है। फेस्टिवल सीजन स्टार्ट हो गया और आपको मीठे में अगर कुछ फटाफट से बनाना है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। तो चलिए जल्दी से इसकी रेसिपी देख लेते हैं। nariyal barfi बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक फ्रेश नारियल या ताज़ा नारियल। इसे मैंने तोड़ के इसका पानी निकाल लिया है। नारियल तोड़ के उसके हार्ड वाले लेयर को हम चाकू से निकाल लेंगे। ये देखिए यहाँ मैंने निकाल लिया है। और अब एक चाकू और एक पीलर लेंगे और नारियल के कवर को या नारियल के छिलके को चाकू या नाइफ से इस तरह हल्के हाथों से धीरे-धीरे छिलके को कट करते हुए रिमूव कर लेंगे या निकाल लेंगे। ये देखिए यहाँ मैंने नारियल के छिलके को अच्छी तरह नाइफ से रिमूव कर लिया है और नारियल हमारा बिल्कुल क्लीन हो गया है। और अब हम दूसरे नारियल को पीलर से इसका छिलका रिमूव करेंगे या निकाल लेंगे। आपको जो मेथड या तरीका इजी लगे और सिंपल लगे आप उस तरीके से नारियल के छिलके को निकाल लें और नारियल को एक बार अच्छे से वॉश कर लें, जिससे नारियल हमारा बिल्कुल नीट एंड क्लीन और वाइट हो जाएगा। और ये देखिए नारियल के छिलके को यहाँ मैंने अच्छी तरह से निकाल लिया है और यहाँ मैंने बाकी नारियल को भी पहले से छील लिया। छिलका निकाल कर जब आप इसका बर्फ़ी बनाएंगे तो बर्फ़ी हमारा बिल्कुल वाइट और परफेक्ट बनके तैयार होगा। तो चलिए अब हम इसे कट कर लेते हैं। आप इसे नाइफ से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हैं या एक ग्रेटर लेंगे और ग्रेटर से हम नारियल को बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। इससे नारियल हमारा बहुत ही बारीक ग्रेट हो जाएगा। आप इसे ग्रेट कर सकते हैं या फिर कट कर सकते हैं। आपको जो भी इजी और आसान लगे आप वो मेथड अप्लाई करें, क्योंकि हम इसे बारीक ग्राइंड भी करेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने नारियल को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। और अब हम एक मिक्सर जार लेंगे। मिक्सर जार में ग्रेट किए हुए नारियल डालेंगे। जार का ढक्कन लगाकर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। नारियल को मैंने ग्राइंड कर लिया है और ये देखिए ये दरदरा ग्राइंड हो गया है। और चलिए अब हम बर्फ़ी जमाने के लिए या बर्फ़ी सेट करने के लिए हम एक प्लेट लेंगे। प्लेट पे अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे या लगा लेंगे, जिससे बर्फ़ी हमारा इजीली प्लेट से बाहर निकल आएगा। प्लेट हमारा अच्छे से ग्रीस हो गया है और अब बर्फ़ी बनाने के लिए हम एक पैन लेंगे। पैन को पैन को गर्म होने देंगे।
पैन गरम हो गया है, हम इसमें ग्राइंड किया हुआ fresh coconut डालेंगे। coconut डालकर गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे इस तरह चलाते हुए भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे coconut को इस तरह चलाते हुए पाँच मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे coconut का एक्स्ट्रा पानी सूख जाएगा। coconut को भूनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और इस टाइम पे हम इसमें एक कप चीनी डालेंगे। यहाँ मैंने दो कप नारियल लिया था, उस हिसाब से हम एक कप चीनी डालेंगे। आप चाहे तो मीठा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालकर हम इसे नारियल के साथ मिला लेंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें। हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही धीरे धीरे मिलाते हुए पकाएंगे, जिससे चीनी हमारा पानी ना छोड़े और बर्फ़ी हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो। नहीं तो चीनी कैरमलाइज होने के बाद बर्फ़ी हार्ड बन सकता है। ये देखिए दोस्तों, चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। इस टाइम पे हम इसे कंटिन्यू मिलाते रहेंगे, जिससे नारियल हमारा तले में लगे ना, नहीं तो नारियल का कलर चीनी की वजह से बहुत जल्दी डार्क हो जाता है। और ये देखिए नारियल हमारा चीनी के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है और ये डो के फॉर्म में भी आना स्टार्ट हो गया है। इस टाइम पे हम इसे और अच्छे से मिला लेंगे ताकि चीनी के क्रिस्टल रहे ना और सारे चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। और ये देखिए दोस्तों, नारियल में चीनी बहुत अच्छी तरह से मिल गया है और बर्फ़ी सेट करने के लिए मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चलिए अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। बर्फ़ी का मिक्सचर बहुत गर्म है तो इस टाइम पे आप इसे केयरफुली धीरे-धीरे प्लेट में निकाल लें और इसे हाथ से बिल्कुल भी टच ना करें। बर्फ़ी के मिक्सचर को इस तरह स्पैचुला से फैलाते हुए हम हल्के हाथों से दबाते हुए सेट कर लेंगे। बर्फ़ी के ऊपर वाले लेयर को चिकना करने के लिए हम एक कटोरी लेंगे और इसे इस तरह से कटोरी से दबाते हुए हम इसके ऊपर वाले लेयर को चिकना कर लेंगे, जिससे बर्फ़ी का ऊपर वाला लेयर अच्छी तरह से सेट हो जाए। और ये देखिए बर्फ़ी को चिकना करते हुए मैंने इसे सेट कर लिया है। और अब हम एक नाइफ़ लेंगे, नाइफ़ से हम इसमें कट कर लेंगे या कट लगा लेंगे। आप इसमें अपने पसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं, पर यहाँ मैं बर्फ़ी बना रही हूँ इसलिए मैं बर्फ़ी का शेप दूंगी। आप बर्फ़ी को गरम में ही कट कर लें, जिससे ये ठंडा होने के बाद इजीली बर्फ़ी के आकार में सेट हो सके। बर्फ़ी को यहाँ मैंने कट कर लिया है और अब हम इसे फ्रिज में एक घंटे के लिए या आप इसे बाहर में दो से तीन घंटे के लिए ठंडा हो करके सेट होने दें।
एक घंटा हो गया है और ये देखिए बर्फ़ी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। हम इसे चम्मच लेंगे और चम्मच के पीछे वाले भाग से हम इसे इजीली रिमूव करेंगे या निकाल लेंगे। और ये देखिए बर्फ़ी हमारा इजीली निकल के बाहर आ गया है। इसी तरह हम एक एक करके सारे बर्फ़ी को निकाल लेंगे। ये देखिए ये इजीली प्लेट को ही छोड़ दिया है और बर्फ़ी हमारा बिल्कुल परफेक्ट हलवाई स्टाइल परफेक्ट nariyal barfi बनके तैयार हुआ है। आप भी इसे अपने घर में इजीली इस तरह से बना सकते हैं।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।
और ये देखिए दोस्तों, taaje nariyal ki barfi बनके तैयार हो गई है। मैंने इसे एक प्लेट में सर्व किया है। आप इसे अपने तरीके से सर्व कर
त्यौहार या फेस्टिवल हो या आपका कभी भी मीठा खाने का मन हो तो आप इसे घर में ज़रूर बनाएं। आपके साथ ही आपके घर वाले को भी बहुत पसंद आएगा।
और आपको मेरी वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.